बंगाल में किशोर बेटे को खो दिया है जो एमाम अंतिम संसकार में शान्त करने के लिए अपील करता है आसन्सोल में एक स्थानिय मस्जद का इमाम जिसने इस सप्ता हो पश्चिम बंगाल हिंसा के दौरान अपना बेटा खो दिया शांती के लिए बुलाया है ऐसा लगता है कि राजनीटी ने पश्चिम बंगाल के आसन्सोल में अंगारों को बरकरार रथा है राम नवामी रालियों पर हुई जड़प ममता बनजी सरकार ने भाजपा की नेताओं को हिंसा को बड़ावाद देने के लिए दोशी ठेराया है भाजपा सताधारी त्रिनमूल कॉंग्रेस के तुष्टी करण की राजनीती को जिमेदार रखती है और भारत की कम्मिनस्ट पार्टी उन्हें दोनों पर दूश देती है लेकिन राजनीतिक बिंदू बनाने के सभी प्रयासों के साथ कारणों की आवाजे भी हुई है और शान्त और शान्ती की मांग की गई है इस पिता की तरह जो हिंसा में अपने किशोर पुत्र को खो दिया है मेरा बेटा चला गया है लेकिन यदि आप मुझसे प्यार करते हैं तो शान्त रहें किसी के लिए परिशान मत करो मौलाना इंदादू रुशिदी शहर की मस्चिद के इमाम ने गुरुवार को अपने बेटे के लिए अंतिम संसकार सभा को बताया शहर के इमाम से तीस साल तक की अपील की वजह से शहर के मुस्लिम वर्चस्वाले चुनमारी रेल पक्षेत्र में तनाव बढ़ गया उनके सोलह वर्शिय बेटे कक्षा दस्मी चात्र के चात्र मंगलवार की शाम को गायर भो गए उनके बड़े भाई ने पुलिस से कहा की लड़के को कुछ संदिक धोने खीच लिया है जब उन्होंने राम नामी की रेली से गुजरते हुए हंगामे की आवाज सुनने पर कदम बढ़ाया उनका शरीर बुद्वार की रात में पाया गया और कल की पहचान हुई आसन्सोल के शीष पुलिस अधिकारी एलन मीना ने कहा की लड़के का शरीर मिला है लेकिन वह मौत की परिस्थितियों के बारे में कोई जानकारी नहीं दे सकते हम बिना जाज के कह सकते हैं उन्होंने कहा कॉलकाता में राज्य पुलिस मुख्याले के एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी ने बताया कि उन्हें जानकारी मिली है कि रवीवार की रिंसा आसन्सोल रानी गंज में पश्चिम बर्दवान जिले के क्षेत्रों में शामिल लोग बाहरी लोग थे समाचार एजिंसी प्रेस ट्रस्ट के अनुसार मुख्य मंत्री ममता बनाजी ने राज्य में कानून विवस्था की स्थेती की समीक्षा भी की है राम नवमी उद्सव के दोरान पश्चिम बर्दवान और पुरुलिया जिलों में और तीन अन्य पुलिस कर्मियों सहित कई अन्य घायल हो गए थे